This Lallantop video is sponsored by WinZO. Download the app now and win cash daily.
Bharat के सबसे रोमांचक गेमिंग प्लेटफॉर्म WinZO पर हैं 70 से भी ज्यादा गेम्स। तो खेलो अपने मनपसंद गेम्स और रोज जीतो करोड़ों के इनाम। Download now from winzogames.com.
Game में वित्तीय जोखिम शामिल है और इसकी आदत लग सकती है। जिम्मेदारी और अपनी जोखिम पर खेलें।
Pratap Bhanu Mehta और Arvind Subramanian के ashoka university से इस्तीफे से शुरू हुए विवाद की देश भर में चर्चा हो रही है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पूर्व गवर्नर Raghuram Rajan ने भी इस पूरे मामले को लेकर 3 पन्ने की एक चिट्ठी LinkedIn पर शेयर की थी। अब ashoka university की ओर से एक स्टेटमेंट जारी किया गया है। इस बयान में यूनिवर्सिटी ने माना है कि कुछ संस्थागत चूक हुई है जिसे सुधार लिया जाएगा। बयान में कहा गया है कि ashoka university के बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज के चेयरमैन, कुलपति और उपकुलपति प्रोफेसर pratap bhanu mehta और प्रोफेसर arvind subramanian के इस्तीफे और हालिया घटनाओं पर गहरा खेद व्यक्त करते हैं। दोनों अशोका विश्वविद्यालय के असाधारण सहयोगी और फैकल्टी मेंबर हैं। यूनिवर्सिटी को प्रताप का वाइस चांसलर और फिर सीनियर फैकल्टी के रूप में नेतृत्व, मार्गदर्शन और परामर्श मिला। उन्होंने यूनिवर्सिटी को सीखने, सिखाने और रिसर्च के केंद्र के रूप में स्वीकार किए जाने की स्थिति में ले जाने के लिए सालों फैकल्टी और फाउंडर्स के साथ मिलकर काम किया है। अरविंद अपने साथ नए विचार और ऊर्जा लेकर आए। वो भारतीय और ग्लोबल इकोनॉमी के प्रमुख विचारकों में से एक हैं। उनके जाने से जो शून्य पैदा हुआ है उसे भरना आसान नहीं होगा। हम मानते हैं कि संस्थागत प्रक्रियाओं में कुछ खामियां हैं जिन्हें हम सभी स्टेक होल्डर्स के परामर्श से सुधारने के लिए काम करेंगे। ये बात एकेडमिक ऑटोनॉमी और फ्रीडम के लिए हमारी कमिटमेंट की पुष्टि करेगा, जो हमेशा ashoka university के आदर्शों के मूल में रहा है। प्रताप और अरविंद भी इस बात पर जोर देना चाहेंगे कि ashoka university भारतीय उच्च शिक्षा के सबसे महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट्स में से एक है। वे ashoka university छोड़ने से दुखी हैं, खासतौर पर इसके छात्रों और फैकल्टी को। उनको भरोसा है कि ashoka university को एकेडमिक फ्रीडम और ऑटोनॉमी के लिए एक उदार दृष्टिकोण को अपनाना चाहिए और वे आजीवन संस्थान के दोस्त और वेल विशर यानी भला चाहने वाले बने रहेंगे। वो जहां भी रहें लेकिन संस्थान की तरक्की चाहते रहेंगे। यही नहीं, वे हमेशा भविष्य में भी यूनिवर्सिटी को सलाह और सुझाव देने के लिए उपलब्ध रहेंगे। pratap bhanu mehta ने अपने हालिया लेखों में मौजूदा केंद्र सरकार के काम और नीतियों की आलोचना की थी। नए कृषि कानूनों को लेकर भी वो बीजेपी सरकार पर सवाल उठा चुके हैं। हरियाणा सरकार ने हाल ही में जब नई आरक्षण नीति की घोषणा की थी तब भी मेहता ने इसकी आलोचना की थी। ashoka university के फाउंडर्स और मेहता के बीच एक मीटिंग हुई थी, जिसके बाद मेहता ने अपना इस्तीफा दे दिया। उन्होंने लिखा था, एक उदार विश्वविद्यालय को आगे बढ़ने के लिए राजनीतिक और सामाजिक रूप से उदार परिस्थितियों की जरूरत होगी। मैं उम्मीद करता हूं कि यूनिवर्सिटी उस माहौल को बचाए रखने में एक भूमिका निभाएगी। इस मामले में आरबीआई के पूर्व गवर्नर यानी Raghuram Rajan ने भी 3 पन्नों का एक लेटर लिखा था। उन्होंने लिखा कि भारत में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को बड़ा झटका लगा। आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी वरुण ने। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।
अब रोज दोपहर 12 बजे लल्लन टॉप लाएगा मैटनी शो, सिनेमा का कंप्लीट शो, जहां सनसनी नहीं सेंस होगा।
सोमवार बॉलीवुड किस्से, फिल्म और फिल्म वालों की दिलचस्प कहानियां।
मंगलवार लल्लन टॉप अड्डा, चौचक बैठ की हेडलाइंस बनाने वाले हीरो हीरोइन डायरेक्टर के साथ।
बुधवार कहां गए ये लोग जो कभी स्टार थे, अब लगता है कि गुमनाम है, उनकी खोज खबर।
गुरुवार Bharat talkies, best of regional cinema, क्योंकि हिंदी के बाहर भी जाबड़ फिल्में बनती हैं।
शुक्रवार स्पॉटलाइट, हफ्ते की सबसे बड़ी सिनेमा न्यूज के हर एंगल पर फोकस।
शनिवार को होगा बर्गर, फिल्मों के महारथियों से तसल्ली से लंबी बात, सुकून और समझ के साथ। और रविवार को होगी सिने वेला, वेला यानी कि पीरियड, कक्षा, क्लास। ये क्लास लेंगे लल्लन टॉप के सिनेमा एडिटर गजेंद्र। क्लासिक फिल्मों और सिनेमा पर इसके हर पहलू पर विस्तार से बात होगी। तो रोजाना दोपहर 12 बजे देखिए लल्लन टॉप का मैटनी शो।